आज Equinox है, यानी आज रात और दिन बराबर होंगे। आप सभी जानते हैं कि आकाशीय भूमध्य रेखा के संबंध में इसका क्या अर्थ है। ये धरती की भूमध्य रेखा के ठीक ऊपर खींची गई काल्पनिक रेखा है। भूमध्य रेखा भी एक काल्पनिक रेखा है जो धरती को उत्तरी तथा दक्षिण गोलार्धों में बांटती है,
Northern and southern hemispheres.
या वो बिंदु जहां उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के चुंबकीय क्षेत्र अलग-अलग दिशाओं में बदल जाते हैं। उत्तरी गोलार्ध में ऊर्जा के विभिन्न क्षेत्रों का बर्ताव और भूमध्य रेखा को पार करते ही उनका बर्ताव पूरी तरह अलग होता है। तो इस दिन ये आकाशीय भूमध्य रेखा पूरी तरह सूर्य की सीध में होती है। इसका मतलब है कि धरती पर पड़ने वाले सभी प्रभाव संतुलित होते हैं। Equinox की अहमियत इंसानों के लिए यह है कि इस दिन पुरुष गुण और स्त्री गुण बराबरी में होते हैं। योगिक परंपरा में इसे ऐसे दिन के रूप में देखा जाता है जब इंसान के पास अपनी भौतिक लालसाओं की विवशता और सीमाओं से परे जाने का सबसे अच्छा अवसर होता है। मानव शरीर के भीतर वासनाओं की बाध्यता से परे जाने की संभावना इस दिन सबसे अधिक होती है। इस दिन शिव एक अर्धनारी के रूप में बैठे। इसका मतलब है कि वो आधे स्त्री और आधे पुरुष थे, क्योंकि आज के दिन दोनों बिल्कुल बराबर होते हैं। इस दिन महिलाएं पुरुषों की बराबरी में होती हैं। मेरा मतलब है कि बाकी दिन तो वो हावी होती हैं। ये हमारे अपने सिस्टम के भीतर एक बराबरी का मौका होता है और हम सामाजिक, आर्थिक या किसी अन्य रूप में सिर्फ यही कर सकते हैं कि हर किसी के लिए बराबरी के अवसर उपलब्ध कराएं। आप लोगों को बराबर नहीं कर सकते, ऐसा करना संभव नहीं है, मगर आप समान अवसर दे सकते हैं। एक समान अवसर का मतलब है सभी को बराबरी का मौका देना।
Traditionally, it is considered as a day that is free of prejudice.
पारंपरिक रूप से इस दिन को पूर्वाग्रह से मुक्त माना जाता है। इस दिन को पूर्वाग्रह से मुक्त इसलिए माना जाता है क्योंकि पूर्वाग्रह मुख्य रूप से हमारे अपने दिमाग में इसलिए उपजता है क्योंकि हम किसी चीज के साथ अपनी पहचान मजबूती से जोड़ लेते हैं। यहां हम पुरुष या स्त्री होने के बहुत मूलभूत पहलू पर आ रहे हैं। अगर पुरुष होने से आपकी पहचान बहुत अधिक जुड़ी है तो आपके अंदर पौरुष का पूर्वाग्रह होगा। अगर स्त्री होने से आपकी पहचान बहुत अधिक जुड़ी है तो आपके अंदर स्त्रीत्व का पूर्वाग्रह होगा। तो Equinox इसमें संतुलन लाने का दिन है, जब हम किसी चीज से अपनी पहचान नहीं बनाते, न पुरुष या स्त्री होने से, न मनुष्य या कोई और जीव होने से, बस यहां बैठकर स्पंदित होना।